हेलो दोस्तों, aaj ke es video me हम लोग सीखेंगे कि जो साधारण ब्याज का प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है। तो देख सकते हैं पर पहला प्रश्न है, साठ हजार रुपये का एक प्रतिशत मासिक दर से एक दिन का byaj nikale. यानी देखिए प्रश्न में एक दिन का ब्याज को निकालना है। देखिए इस प्रश्न को हम लोग दो तरीके से हल करेंगे। देखिए ब्याज जो होता है वह सैकड़े के हिसाब से लगता है। जैसे देखिए आप सौ रुपये किसी से ले लेते हैं और उसका देखिए मासिक दर है, यहाँ पर देखिए दिया हुआ है एक प्रतिशत। यानी देखिए एक प्रतिशत का मतलब होता है अगर आप सौ रुपये किसी से ले लेते हैं तो उसका जो एक माह में ब्याज होगा वह होगा एक रुपये। अगर देखिए आप यहीं पर सौ रुपये लिए हुए हैं और उसका देखिए जो दर है वह दो प्रतिशत, तो उसका देखिए एक माह में जो ब्याज होगा वह हो जाएगा दो रुपये। तो चलिए अब हम लोग साठ हजार का ब्याज को निकालते हैं। तो देखिए हम लोग सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे साठ हजार को। इसके बाद देखिए हम लोग सबसे पहले यहाँ पर ब्याज को निकालेंगे। तो सबसे पहले लिख लेते हैं सौ को। यहाँ पर देखिए दर दिया हुआ है एक प्रतिशत, यानी देखिए इसका मतलब है कि एक माह में जो ब्याज लगेगा वह लगेगा एक रुपये। लेकिन देखिए यह जो है यह सौ रुपये का। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर छः सौ का ब्याज को निकालेंगे। तो देखिए सौ रुपये का एक रुपये है, तो छः सौ का निकालने के लिए हम लोग एक में छः से गुना को करेंगे तो वह हो जाएगा छः रुपये। लेकिन देखिए यह जो है यह है केवल छः सौ का। लेकिन देखिए यहाँ पर साठ हज़ार का ब्याज को निकालना था। इसके अंत में देखिए दो जीरो है, तो आपको क्या करना है, छः के बगल में दो जीरो को बैठा देना है। यानी देखिए आप किसी से साठ हज़ार रुपये को ले लेते हैं और एक प्रतिशत मासिक दर से है, तो उसका देखिए एक माह में जो ब्याज होगा वह होगा छः सौ। लेकिन देखिए एक माह में निकालना नहीं था, निकालना जो था वह था एक दिन में। देखिए एक दिन का निकालने के लिए आपको छः सौ में तीस से भाग को लगाना होगा, क्योंकि देखिए एक महीना में तीस दिन होता है। एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, तीन से साठ को काटे तो यह कट जाएगा बीस बार में। यानी देखिए अगर आप किसी से भी साठ हज़ार रुपये ले लेते हैं और उसका देखिए जो मासिक दर है वह है एक प्रतिशत, तो उसका देखिए एक दिन का जो ब्याज होगा वह होगा बीस रुपये। देखिए एक तरीका यह है और दूसरा तरीका है साधारण ब्याज की फार्मूला से।
तो चलिए अब हम लोग इस प्रश्न को साधारण ब्याज की फार्मूला से हल करते हैं। देखिए, साधारण ब्याज का फार्मूला होता है मूलधन गुना समय गुना दर बटा सौ। देखिए, मूलधन हम लोग उसको कहते हैं जितना पैसा हम लोग किसी से लेते हैं। देखिए, पैसा जो था वह था साठ हज़ार। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर लिखेंगे साठ हज़ार को। इसके बाद देखिए जो समय था वह था एक दिन, लेकिन देखिए हम लोग सबसे पहले एक माह का निकालेंगे। यहाँ पर देखिए एक है तो इसका मतलब एक दिन नहीं है, यह एक महीना है। तो सबसे पहले हम लोग एक महीना का निकालेंगे। अब देखिए पर गुना में है दर, दर देखिए जो था वह था एक प्रतिशत, तो यहाँ पर भी लिखेंगे एक को। इसके बट्टा में देखिए है सौ, यह दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा। छः सौ से गुना करना है एक में, तो यह रहेगा छः सौ। छः सौ से गुना एक में करे तो भी रहेगा छः सौ। यानी देखिए एक माह का जो ब्याज है वह निकल करके आ गया छः सौ रुपये। अब देखिए हम लोग यहाँ पर एक दिन का ब्याज को निकालेंगे। एक दिन का निकालने के लिए आपको छः सौ में तीस से भाग को लगाना है, क्योंकि देखिए एक माह में तीस दिन होते हैं। एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, तीन से साठ को काटे तो यह कट जाएगा बीस बार में। यानी देखिए अगर आप फार्मूला से भी निकालते हैं तो भी आपका आंसर सेम होगा। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि जो साधारण ब्याज का प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है।